कैसे हमें पुलिसिंग चंद्रमा के जो कलाएँ हैं उसके आधार पर कैसे पुलिसिंग की जाती है और उनको चंद्रमा की कलाओं को जानने के लिए सबसे आसान तरीका है कि जो हिंदू पंचांग है उसके हिसाब से हम अपने पुलिस की गतिविधियों को संचालित करते हैं। और जन पब्लिक के लोगों को ये जानना इसलिए आवश्यक है कि उनको ताकि पता रहे कि किस समय अपराधी अपनी गतिविधियाँ कारित करते हैं और इसी को एक्सप्लेन करते हैं हम इस चार्ट के माध्यम से, जिसमें कितने बजे किस तारीख को, किस तिथि को चंद्रमा कितने बजे उगता है, कैसे वो कितने बजे अस्त होता है और रात कैसे अंधेरी, पूरी अंधेरी होती है, पार आंशिक रूप से अंधेरी होती है और कैसे वो बिल्कुल गुप्त अंधेरा हो जाता है रात में। उसी हिसाब से आप पब्लिक को भी जानना चाहिए ताकि वो सतर्क रहे और पुलिस को इसलिए जानना चाहिए कि पुलिस को उस समय अपनी गतिविधियाँ मैक्सिमम करना चाहिए। तो आइए हम लोग आते हैं अगस्त महीने में। पहली अगस्त को आप देख सकते हैं कि पहली अगस्त को पूर्णिमा पूरा चंद्रमा था और छह बजे शाम को ये चंद्रमा उदय होता है और सुबह छह बजे अस्त होता है, पूर्णिमा का दिन था। इसका मतलब यह हुआ कि ये काला हिस्सा है, ये रात है और ये सफेद वाला हिस्सा दिन है। तो काले हिस्से में शाम को अगर चाँद उदय होता है और सुबह अस्त होता है, इसका मतलब रात भर उजाला बना रहता है। उसके सात दिन बाद, पूर्णिमा के सात दिन बाद आप देख सकते हैं, हमें ये पता लगाना होता है कि कब अमावस्या रहेगी, कब आधी रात, मतलब जो दोपहर आधी रात के अंधेरे रहेंगे, कब तीन, तीसरा और चौथा पहर अंधेरा रहेगा, ये हमें पता करना होता है। तो ये अमावस्या से सात दिन पहले और अमावस्या के सात दिन बाद रात अंधेरी होती है और अमावस्या को पूरी रात अंधेरी होती है। तो इसको जानने के लिए ये ज़रूरी है कि हम कब सतर्क रहें, ये जानने के लिए ज़रूरी है कि कब चंद्रमा का उदय होता है, कब पूर्णमासी होती है, कुछ कब अमावस्या होती है और कब आधा चाँद जो है, आधा चाँद होता है। उसको अगर हम जान लें तो अपनी जो पुलिसिंग की गतिविधियों को हम संचालित कर सकते हैं। ये बहुत साइंटिफिक तरीका है, इसमें कोई ऐसी बात, मतलब इसको इसको चूँकि इंग्लिश कैलेंडर होता है वो सूरज के मूवमेंट की पे आधारित होता है। जो हिंदू पंचांग है वो चाँद की जो आकार है, चाँद का जो चाँद के आकार पे उसको उसका वो आधारित है, चाँद के मूवमेंट पे आधारित है। तो इसीलिए वो ज़्यादा कन्वीनियंट है। इसीलिए आप पहले गांव में भी लोग जो है कहते थे कि जब उजाला रहेगा रात में तो आदमी आराम से सो सकता है और जब अमावस्या होगी तो आदमी को थोड़ा सतर्क रहने की ज़रूरत है। ये परंपरागत हम लोग ज्ञान है जिसको पुलिस हमेशा से यूज करती आई है। धन्यवाद।
पुलिस जारी कर दिया गया है, विशेष ध्यान रखा जाएगा।
हाँ, इसमें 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 जो है हम लोग अपनी जो गतिविधियां हैं उससे निकालेंगे किस एरिया में ज़्यादा अपराधी सक्रिय रहते हैं, किस समय ज़्यादा सक्रिय रहते हैं, पिछले वर्ष पिछले चार पाँच वर्षों में किस कहाँ कहाँ उन्होंने कार्रवाई की, तो वहीं थाने की पुलिस ये ये हम लोग डिसेंट्रलाइज करने जा रहे हैं ताकि थाना जो है इस ज्ञान के आधार पे अपनी गतिविधियों को ऑर्गेनाइज करे, प्लान करे, क्योंकि हम यहाँ से प्लान करके नहीं दे सकते हैं कि आपको किस गली में, किस चौराहे पे, किस सुनसान स्थान पे आपको पिकेट लगानी है या गश्त करना है। ये थाने को स्वयं पता लगाना पड़ेगा और चंद्र चंद्रमा की कलाओं के हिसाब से उसको ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा। Thank you.